हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और आज हम पढ़ रहे हैं फोर्थ क्लास की ईवीएस का ट्वेल्थ चैप्टर, बड़े काम के पेड़ हमारे। तो पेड़ हमारे बहुत काम आते हैं ना, हाँ, तो जानते हैं क्या क्या काम आते हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं अपना लेसन, पेड़ सबके लिए। अहमद रावली गांव में रहता है, ये इसके गांव का नाम है रावली। यह गांव मेवात जिले में है। उसके स्कूल के रास्ते में बेरी का एक छोटा पेड़ है। जनवरी में उस पर छोटे गोल और हरे बेर लगते। देखो इस पिक्चर में बेर तोड़ने लग रहा है ना ये बच्चा, हाँ। कुछ समय बाद वे पककर लाल हो जाते हैं। अहमद और उसके दोस्त कभी-कभी छुट्टी के बाद बेर तोड़कर खाते हैं। तुम भी खाते हो? हाँ। अहमद अपनी छोटी बहन के लिए भी बेर लेके जाता है। एक दिन उसकी छोटी बहन ने पूछा, भाईजान बेर तो बहुत मीठे हैं, कहाँ से लाए हो? तो अहमद ने बताया, स्कूल के रास्ते में एक बेरी का पेड़ है, ये बेर उसी पेड़ के हैं। आने जाने वाले लोग भी उसके बेर तोड़कर खाते हैं। उसकी बहन ने दोबारा पूछा, भाईजान घर व बाग में तो पेड़ हम स्वयं लगाते हैं, खेतों में फसलें भी हम ही उगाते हैं, लेकिन सड़क के किनारे बेरी का पेड़ किसने लगाया होगा? तुम्हारे मन में भी ये सवाल आया होगा ना। तो अहमद की आपा ने बताया, कुछ पेड़ पौधों के बीज बिखर कर दूर चले जाते हैं। मिट्टी, पानी और उचित वातावरण, यानी कि ना ज्यादा गर्मी ना ज्यादा सर्दी हो, उस वातावरण में बीज अपने आप उग जाते हैं। जैसे बहुत सारे पेड़ हमारे सड़क के साथ साथ होते, कुछ तो उगाए जाते हैं और कुछ अपने आप ही उग जाते हैं। क्या तुमने कोई बेरी का पेड़ देखा है? यदि हाँ तो कहाँ? तो बेटा सबने देखा होगा, किसी ने कहीं पर, किसी ने कहीं पर। तो भाई मैंने खेत में देखे थे, तो मैंने यहाँ पे लिखा है खेत में। आप कहीं भी लिख सकते हो, कहीं बाग में देखा है या सड़क के किनारे देखा है, वो यहाँ पे लिख देना है। क्या घरों या खेतों में भी बेरी के पेड़ उगाते हैं? बिल्कुल उगाते हैं। हाँ। तुम्हारे अलावा और कौन से जीव जंतु बेर खाते होंगे? भाई तुम तो तोड़ के खाते हो, लेकिन और कौन कौन जीव जंतु खाते हैं? गिलहरी खाती है, तोता खाता है, चिड़िया भी खाती है, ये भी खाते हैं। ठीक है। अब यहाँ पे पूछ रहा है, तुम्हारे आसपास कौन से पेड़ हैं जो अपने आप उगे हैं, जिनको किसी ने उगाया नहीं है, वो कौन से हैं? तो बहुत सारे हैं, देख के तुम बता देना कि कर, पीपल, नीम, बरगद, बेरी, शीशम, इनको उगाने की भी जरूरत नहीं थी। कुछ एक को तो हम उगा देते हैं, लेकिन ये बिना उगाए भी अपने आप उग जाते हैं।
इन्हें कोई पानी देता होगा? भाई, जो किसी ने बोया ही नहीं है तो उनको पानी भी कोई नहीं देगा, ये ज़मीन से अपने आप ही पानी ले लेते हैं। क्या इन पर फल लगते हैं? और यदि हाँ तो इनके फलों को कोई भी तोड़ सकता है। बेटा, फल वाले पेड़ हैं तो उनके फल तो लगेंगे ही और उनको कोई भी तोड़ सकता है, क्योंकि ये किसी एक के उगाए हुए नहीं है ना, इसलिए सभी के हैं और सभी इसके फल तोड़ सकते हैं। खेतों में अनचाहे पौधे। अब खेत में फ़सल उगाते हैं हम तो उसमें कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जिनको हम बोते नहीं है, तो उनकी बात कर रहा है यहाँ पे। नीरज अपने पिताजी के साथ खेत में आया है। उसके पिताजी गेहूँ की फ़सल में से खरपतवार, खरपतवार क्या होता है? जो अनचाहे पौधे हैं जिनको हमने उगाया नहीं है, अपने आप ही उग गए, हमने नहीं बोया उनको, निकाल कर अलग करने लगे। नीरज ने पूछा, पिताजी आप ये क्या निकाल रहे हो? तो पिताजी बोले, यह खरपतवार है जो अपने आप ही खेतों में उगाती है, इसको हम उगाती नहीं, अपने आप ही उग जाती है। यह जमीन से पानी और अन्य पोषक तत्व ले लेती है, जिससे फसल कम बढ़ती है। तो नीरज ने पूछा, पोषक तत्व क्या होते हैं? तो पिताजी ने बताया, जैसे अपनी बढ़ोतरी के लिए हमें भोजन में पौष्टिक चीजों की जरूरत होती है, वैसे ही पौधों को भी बढ़ने के लिए कुछ पोषक तत्वों की जरूरत होती है, जो उन्हें मिट्टी से प्राप्त होते हैं, जैसे खाद है, है ना। तो इस तरह के जो उनको बढ़ने के लिए जो आवश्यक तत्व चाहिए वो ये खरपतवार खा जाते हैं, तो फसल कम उगती है, इसलिए खरपतवार को फसल से अलग कर दिया जाता है। सोचो और लिखो। नीरज के पिताजी ने खेत में गेहूँ बोए थे, खरपतवार कहाँ से आई? अभी बताया था ना हमने इस पहरा में कि भाई खरपतवार अपने आप ही उग जाते हैं, खरपतवार अपने आप उगाते हैं। खेतों के अतिरिक्त खरपतवार और कहाँ कहाँ उगाते हैं? यानी कि जो पौधे बिना बोए ही उग जाते हैं उनको बोलते हैं खरपतवार। कहाँ कहाँ उगते हैं भाई? बगीचों में, कच्ची छतों पर भी उग जाते हैं, बारिश के मौसम में, रास्तों में, आँगन में, सड़क के किनारे, है ना। तो ये यहाँ इन जगहों पर अपने आप उग जाती हैं। अपने आसपास या खेतों में उगने वाले कुछ खरपतवारों के नाम लिखो। कुछ के नाम तुम्हें लिखने हैं। बथुआ, चौलाई, पालक। पालक ये एक होता है जिसकी सब्जी बनाती है, और एक सिर्फ पशुओं को चराने के लिए पालक होता है, वो अपने आप उगता है, उसका टेस्ट थोड़ा ज्यादा खारी खारी सा कड़वा सा होता है। क्या खरपतवार भी हमारे काम आती हैं? और यदि हाँ तो किन कामों की? क्या खरपतवार भी काम आ जाती हैं? बिल्कुल काम आती है भाई। जंतुओं के भोजन के रूप में पशुओं को चारा लाते हैं ना खेत से काट के और पशुओं को खिलाते हैं, तो ये पशुओं के चारा के काम में आते हैं। दूसरा, सब्जी बनाने में हम इनकी सब्जियाँ भी बना लेते हैं। किसकी बनाते हैं? जैसे हमने बथुए की सब्जी बनाई, है भाई, बथुआ बनाएंगे क्या? रायता बना लिया, भुज्जी बना ली, पराठे बना लिए, या भाई चौलाई के सब्जी की हम सब्जी बना लेते हैं। इस तरह से इनकी सब्जियां भी बना लेते हैं खाद बनाने में, और फिर इनका खाद के रूप में भी यूज होते हैं। अब आगे है, नीरज ने खाया टीट का अचार। नीरज के घर में टीट का अचार बना है, तो देखते हैं। दोपहर का भोजन करने के लिए नीरज और उसके पिताजी ने ट्यूबवेल के पानी से हाथ मुंह धोए। काम कर रहे थे ना खेत में। उन्होंने जैसे ही खाने का डिब्बा खोला तो नीरज बोला, पिताजी बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है, पता नहीं माँ ने आज खाने में क्या दिया। कर वह बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है, भूख ज्यादा लग गई, टेस्ट अच्छा लगेगा, है ना। तो उसके पिताजी कहते हैं, यह टीट के अचार की खुशबू है, देखो तुम्हारी माँ ने टीट का अचार, बथुए का रायता, सब्जी और बाजरे की रोटी भेजी है खेत में। यह वैसा बथुआ है जैसा हम गेहूं की फसल के बीच में से निकाल रहे थे। खरपतवार होता है बथुआ, और उसकी हम सब्जी बना लेते हैं। नीरज ने पूछा, अचार के लिए टीट कहाँ से आए? तो पिताजी ने बताया, टीट एक जंगली झाड़ी पर लगते हैं जिसे कि कैर कहते हैं। टीट के पौधे को क्या कहते हैं? कैर। और ये वहीं से तोड़कर लाए थे। तो इनको कोई उगाता नहीं है, कैर को अपने आप ही उग जाते हैं वो, और फिर वहां से उसका फल जो होता है उसको कहते हैं टीट। और टीट की सब्जी अचार बहुत टेस्टी होता है और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा होता है वो। क्या तुमने कभी टीट का अचार या बथुए का रायता खाया है? और यदि खाया है तो कैसे लगे? तो बेटा लगभग सभी घरों में खा लेते हैं, अगर आपने नहीं खाया है तो एक बार खा के देखना, बहुत अच्छा लगेगा। और मैंने तो खाया है और मुझे ये बहुत अच्छे लगे थे। भोजन में बथुए का उपयोग किस रूप में किया जाता है? भाई सब्जी के रूप में या पराठे बनाने में, है ना, तो हम इनमें यूज कर लेते हैं। अपने माता पिता से पूछकर लिखो कि टीट व बथुए जैसी और किन चीजों का प्रयोग भोजन में करते हैं। कि ऐसे जैसे टीट है और भाई बथुआ है, ये बिना उगाए ही उग जाते हैं, तो उनका उसी तरह से कुछ और चीजें बताओ जो अपने आप ही उगती हैं और उनका हम प्रयोग करते हैं। जैसे कचरी, अब खेत में जब बाजरे की गेहूं फसल होती है तो कचरी होती है ना, तो उसकी हम सब्जी बनाते हैं। चौलाई या साठी, इन सबसे सब्जी बनती है। और भाई चौलाई वगैरह की साठी के पराठे भी बना लेते हैं कुछ लोग, या रायता या सब्जी बनाते हैं इनकी ज्यादातर, ठीक है। निम्नलिखित से खाने की कौन सी चीजें बनाई जाती है? लसूड़ा अचार बनाया जाता है ना, उसको पक जाता है तो वैसे खा भी लेते हैं हम, फ्रूट को भी खा लेते हैं उसको, वरना अचार बनाया जाता है। कचरी, कचरी की सब्जी भी बनती है और कचरी का अचार भी बनता है। चौलाई और साठी, इनसे हम साग बनाते हैं, ठीक है।
नीचे कुछ पेड़ों के नाम दिए गए हैं, हमें इनसे क्या मिलता है ये इस तालिका में लिखना है। जैसे पीपल का पेड़ इसने बता रखा है तो उससे हमें ठंडी छाया मिलती है, शुद्ध हवा मिलती है और खाने के लिए बरबंटी, पीपल के जो फल लगता है उसको हम बोलते हैं बरबंटी। अब इसी तरह नीम से क्या मिलेगा? नीम से ठंडी छाया भी मिलेगी, शुद्ध हवा भी मिलेगी और खाने के लिए निम्बोली, नीम का जो फल होता है उसको हम निम्बोली कहते हैं और यहाँ से ईंधन भी मिलेगी, ईंधन पीपल से भी मिलता है। जाटी या खेजड़ी बोलते हैं इसको राजस्थान में, तो यहाँ अपने पास है छाया मिलती है, इसे ठंडी छाया भी मिलेगी, ईंधन भी मिलेगा और इसके फल भी लगता है, इसको हम बोलते हैं झींझ, इनकी सब्जी वगैरह बनाते हैं। जाल, जाल भी एक पेड़ है जिससे कि हमें छाया मिलेगी, शुद्ध हवा मिलेगी और इसका फल भी लगता है। पहले बहुत ज्यादा लगते थे, अब तो कम लगते हैं इनके फल। गर्मी में जब लुएं चलती हैं तो जाल के फल लगता है और उसको हम बोलते हैं पील। क्या बोलते हैं? पील। कीकर, छाया मिलती है, इससे हमें ईंधन मिलता है और इमारती लकड़ी मिलती है। ठीक है, अब आगे है चित्रों को देखकर लिखो इनमें क्या दर्शाया गया है। अलग अलग चित्र देखो नंबर डाल रखे हैं और उनमें बताना है कि किसमें क्या कर रहे हैं। तो ये पेड़ है ना, और ये पेड़ के नीचे बच्चे खेल रहे हैं छाया में, है ना, वृक्ष के नीचे खेलना। और ये क्या कर रहे हैं देखो, पानी डाल रहे हैं, इसमें क्या लाए, मिट्टी वगैरह लाए होंगे, फावड़ा भी है तो क्या, और ये पेड़ को बोने लग रहे हैं। तो यहाँ पे पौधारोपण हो रहा है, पेड़ को उगाया जा रहा है, बोया जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे देखो आम इसको दे रहा है ये पेड़, यानी कि पेड़ द्वारा फल देना, पेड़ फल भी देता है हमें। ठीक है, और यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, ये पानी डाल रहा है गमले में, डाल रहा है ना, तो पौधों में पानी डालना। कौन कौन से काम हो रहे हैं ये हमने यहाँ पे जान लिए। तो बेटा अपनी आज की वीडियो में इतना ही करेंगे और आगे का पोर्शन हम करेंगे अपनी अगली वीडियो में। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन अवश्य ही प्रेस कर लेना। हमने दूसरा चैनल बनाया हुआ है उसको भी आप सब्सक्राइब कर लेना ताकि और अधिक वीडियोज आप तक पहुंच सके। Thank you.